तो दोस्तों कल कई बड़ी अटकलों के बाद बहुजन समाज पार्टी के सुप्रीमो बहन कुमारी मयावती ने इस पष्ट कर दिया कि वो किसी भी सर्त के साथ इंडिया गठ बंधन में नहीं जाएंगी और जब बहन कुमारी मयावती ने इस पष्ट कर दिया कि इंडिया ग से उसको कैसे शिष्ट किया उसको कैसे एंडिया इंडिया कठ मंदन जो है ये की बाद के बड़ा दलीत में छहरा हुएंग को माय यह हुए ुच्छाजा स्माजपाटी के चिप चंदर सेखर आजاد ponka और चंदर सेखर आजाद जो है मयावती जिस तरीके से दलीतों के वोट वैलेंस को दिशा और दसा तैय करती हैं उसी तरीके से चंदर सेखर आजाद जो है दलीतों के वोट वैलेंस को बना भी सकते हैं और उनके वोट वैलेंस को बिगाड भी सकते हैं तो इसलिए जो है इस वक् जो है भी मारमी साजाज समाज पाठी के चीप चंदर सेखर आजाद बैठेंगे और इस वक्त ये सबसे बड़ी खबर है दोस्तों लगातार जो है इस देश में जो है जितने सारे इंडिया गठबंधन में जो 26 दलों का जो एलाइंस हुआ है उनका अपना अपना तो लोकल व लेकिन सबसे कवाल की बात ये है कि जो इंडिया गठबंधन था उस इंडिया गठबंधन में जो है दलीत कोई बड़ा चेहरा नहीं था जो दलीतों के वोट बैलेंस को इंडिया गठबंधन में सामिल करा सकी लेकिन देखिए लगातार इंडिया गठबंधन की जो बड़ उस जगह पर जो है चंदर सेखर आजाद रावन जी बैठेंगे क्योंकि देखिए लगातार जो है दलीतों के साथ रेटरो सीटी हो रही थी लगातार जुल्म सोसल और अचार हो रहा था और हर कोई चाह रहा है कि अब की बार जो है 2024 का जो इलेक्षन होने वाला है उस में सत् इसको लेकर जो है जितने सारे विए पक्षी दल है उनका जो है नाजारा और उनका जो नजर है जो है दलीत वोट वैलेंस पर था और बहन कुमारी मियावती ने जो है जब जो है कई टकलों के बाद यह कह दिया क्यों इंडिया कट बंदन में किसी सर्थ पर नहीं सामिल तो ऐसे में जो है चंदर सेखर आजाद एक बहुत बड़ा चेहरा है जो कि दलीतों के वोट वैलेंस को बना भी सकते हैं और उनके वोट वैलेंस को बिगाल भी सकते हैं तो इस वक्त की सबसे बड़ी ख़बर यहीं है कि जो इंडिया गठ बंदन है उस इंडिया गठ अभी तो किलियर नहीं हुआ है जो हम आपको एक ख़बर बता रहेंगे ऑन ओफिसियल है इसलिए जो है चंदर सेखर आजाद जो बहुत जल्द इंडिया गटबंदन के जो बड़ा पोस्टर उसमें देखने को मिलेंगे और हली में अभी जो इंडिया गटबंदन का जो मुं चल रही है और चंदर सेखर आजाद का कई जो है सर्थ भी है और उसे सर्थ के साथ चंदर सेखर आजा जो है इंडिया गटबंदन में सामिल होंगे और मुंबई के बाद जहां कहीं भी अब इंडिया गटबंदन की बड़ी बैठक होगी उस उस जो है इंडिया गटबंद समाज पाटी जो चन सेखर आजाद की पाटी है इस देश की नए ने वाली पाटी है और ऐसे में अकेले में चुनाव अगर जो है अजास समाज पाटी लड़ती है तो कही ना कहीं इसका फाइदा अन्य दलों के साथ और भाजपा को फाइदा होगा और भाजपा जो सत्ता की तरफ अगरसर होगी तो कहीं ना कहीं तमाम जो चंदर सेखर आजाद ही हैं जो इंडिया गठवंधन के लोग हैं तमाम जो नेता हैं चंदर सेखर आजाद भी चाह रहे थे कि किसी तरीके से चला जाए और जो इंडिया गठवंधन ओभी चाह रहे चाहें ओ जहन्त चौधरी हों सप्पा परमुखा खिलेश यादों हैं राहूल गांदी हों सोनिया गांदी हो लगातार जो है प्रेंका गांदी भी हैं जो की चंदर सेखर आजाज से अप्रोच कर रही थी इसलिए इसलिए इसलों की सबसे बड़ी ख़वर यहीं की इंडिया सेखर आजाद की और ओभी जो है इंडिया गटबंदन अब जो है पोस्टर पर जो है दिखाई देंगे तो सुचिए कि जिस तरीके से इंडिया गटबंदन में लागातार यह चाचा चल रही थी कि कोई दलीच चेहरा नहीं है कोई मुसलिम चेहरा नहीं है और ऐसे में ला लिए है कि अगर धलीतों को वोट वैलेंस को जए इंडिया गटबंदन वर इसवगों इसकी सबसे बड़ी अपड़ेट है बाकि इससे समंदिद इंडिया गठबदन में सामील होने को लेकर चंदर सेखर आजासे समंदिद कोई ऑफिसियल खबर आपके लिए अगर होगा तोह मापको rapist करेंगे लेकिन यह खबर अगर उस सर्थ को मना जाएगा तो इंडिया के बड़ी बढ़े बठार संद्यार अज है अगर कहीं बड़ी बैठक होती है तो चंदर सिखार आजाद जी जो इसमें सामिल हो सकते हैं उसको आप कैसे देखते हैं कमेंट कर दिए और यह वीडियो जनतंत कबर के यूट्यू चैनल पर देख रहे हैं तो चनल को सब्सकाइब कर लिजिए बाकि मैंने अंदर बसंत हूं कि मारे प्रसाती है एडिटर हरिंदर बसंत जी बहुत बहुत धन्यबाद